Assalamu alaikum everyone, welcome back to my channel, I am Nayan Aasim with a new video. I hope everyone is doing well. तो आज की वीडियो भी informative वीडियो है और ये related है बच्चों से कि बच्चों के screen time बहुत बढ़ गया है, आज कल हर parent के यही problem है कि बच्चों के screen time बहुत बढ़ गया है, वो भूद चिर्चडाते हैं, aggressive हो रहे हैं, stubbornness दिखाते हैं कि उनको mobile या tablet दे दिया जाए, या TV पर भी जो cartoon लगाया जाए, वो internet पर लगाया जाए, for example YouTube channel पर लगाया जाए, क्योंकि अब सारे TVs smart TV हैं, LEDs हैं और वो सारे sync हो जाते हैं, और सब ही बच्चे बोलते हैं कि हमें YouTube पर cartoon देखना है, लेकिन problem ये आती है कि YouTube पर unsuitable ads आजाते हैं, जो बच्चों के से बिलकुल सही नहीं होते हैं, बच्चों के जहन के लिए बिलकुल सही नहीं होते हैं, और इसलिए बच्चों के aggressiveness और बच्चों की stubbornness इतनी बढ़ गई है, क्योंकि वो उसी तरह का content देखते हैं और उसी तरह react करते हैं, ये issue जादतर toddler से लेके within the age of 8 years के बच्चों में है, कि वो stubbornness चरचराहट पन दिखाते हैं, इसलिए क्योंकि उनका दिमाग अभी सही से develop नहीं हुआ है, और उनको पता नहीं है कि उनके लिए क्या सही है या क्या गलत है, आज की वीडियो इसी से related है कि कुछ वो applications जो safe हैं kids के लिए और उनके लिए बहुत अच्छी भी है, उनके learning process के लिए उनकी brain development के लिए अच्छी है, तो आज मैं वो apps share करने वाली हूँ, जो बच्चों के लिए safe हैं और उनके लिए बहतर हैं, so let's get started, so सबसे पहली app जो हमारे पास है वो है YouTube Kids, YouTube Kids में सबसे बड़ा benefit यही है कि उच्छ में एड नहीं आते हैं, तो वो बिलकुल safe है kids के लिए, अगर kids को छोड़ भी दिया जाए, वो application दे के तो वो safe है, और उसके content भी suitable होते हैं, entertainment contents होते हैं, learning contents होते हैं, तो that is suitable for kids, तो YouTube Kids जो है, वो बिलकुल safe है बच्चों के लिए, second application जो हमारे पास है, वो है kids dua now, this is a very wonderful application, भहुत ही भैतरीन application है, यह जो है islamic related content के उपर application बनाई गई है, जिसमें बच्चों को दुआएं याद करवाई जाती है, और islamic content और islam से related उनको attract किया जाता है, जो के एक बहतरीन app है यह, और यह हर parent को पता होनी चाहिए, और यह बच्चों को जरूर दिखानी चाहिए, और इसमें उनको interest develop होगा, islam की तरफ, दुआएं की तरफ, जो के बहुत ही अच्छी बात है, आप यह देख सकते हैं, कि यहापे आप age group भी select कर सकते हैं, कि कितने बड़े बच्चे हैं आपके, उसके related ही यह content दिखाएगी, यहापे दुआएं हैं, और यहापे जिस तरह की इनोंने colorful जो एप बनाई भी है, उससे बच्चे attract होते हैं, और उनको यह एप यूज़ करने में मज़ा आता है, और उससे उनको learning भी होती है, वो भी Islamic content पे, तो यह एप is highly recommend, कि हर बच्चा इसको use करें और इससे सीखें, तो यह एप play store पे भी available है, और apple store पे भी available है, तो इसको शरूर डाउनलोड करें, थर्ड हमारे पास जो application है, वो है ABC mouse के नाम से, ABC mouse.com के नाम से यह application है, और यह बहुत ही बहतरीन application है, खास दौर पे learning के हवाले से, इसमें multiple of subjects हैं, multiple of इसमें जो हैं, जो हैं जो हैं जो हैं बहुत ही बहुत ही बहुत ही बैठरीन learning process होता है, आप यह पे देख सकते हैं, यह देखें आप इसमें multiple of games भी हैं, subjects में इनके पस reading and lecture art है, maths है, उसके related इनके पस content है, game भी हैं, जिसे games भी खेलें, वो अट्रेक्ट भी रहें, और साथ में उनका learning process भी जिसे बहुत है. इसमें जो है categories बनाई भी है, art and drawing भी है, coloring भी है, और हर थरा की categories है, जिसे बच्चों को बहुत जादा help मिलती है, उनका learning power develop करने में, listening develop करने में, और reading develop करने में. तो इस app से बच्चों का time pass भी बहुत अच्छा हो जाएगा, और उनकी learning abilities भी enhance होंगी. और यहाँ पर coding सिखाई जाती है बच्चों को. Coding made easy है, और साथ में जो इनका तरीका है, सिखाने का, जो इनकी teaching style है, और जिस तरह यह बच्चों को सिखाने है, यह बहुत ही बहतरीन है, इससे बच्चों की learning भी हो जाती है, और साथ में उनकी जो है, entertainment भी हो जाती है, उनको मज़ा भी आता है, तो मतलब यह है कि उनका time pass भी बहुत अच्छा हो जाता है, और साथ में learning भी हो जाए, तो एक ही time में आपको बच्ची के entertainment भी हो जाए, और learning भी हो जाए, और coding एक ऐसी skill है, जो जाहर है future में भी उसके बहुत helpful होगी, तो parents की app ज़रूर देखिएगा, बच्चों को भी दिखाईएगा, और अगर इसमें उसका interest develop होता है आपके बच्चे का, तो यह बहुत भेतर होगा उसके future के लिए, so this was the video, और यह मैंने वीडियो जाहर है, आजकल के problem के accordingly मैंने यह बनाई, कि बच्चों को देखते हुए parents बड़े परिशान होते हैं, कि वही time वो जो fall to content देख रहे हैं, उसके अलग वो कुछ ऐसा देखें या कुछ ऐसा करें, जिससे उनकी learning ability और उनकी brain development भी हो, तो यह apps ऐसी ही हैं, जो आपको इस problem से बाहर निकालेगी, बच्चों की learning abilities भी बड़ेगी, brain development भी होगी, और साथ में उनकी entertainment भी होगी, साथ में मुझे comment में जरूर बताईएगा, कि कौन सी apps आपके लिए बिलकुल नहीं हो थी, और कौन सी app अब आप इस्तमाल करने वाले हैं अपने बच्चों के लिए, साथ में मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेर करें, कमेंट करें, आगे जो वीडियो आ रही है, वो बहुत ही अच्छी है, अर्णिंग फ्रॉम होम के हवाले से एक एप मैं बताने वाली हूँ, जो बहुत ही भैतरीन है अगली वीडियो में, तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आजाए, उसके लिए मेरे बैल आइकन को जरूर प्रैस करें, और अपना खयार रखें, अलाफिस, तिलिए नेक्स टाइम.